हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Guidely ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं अखिलेश अवस्थी। दोस्तों आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं weekly current affairs. क्या दोस्तों डिस्कस करने जा रहे हैं? डिस्कस करने जा रहे हैं weekly current affairs. Weekly current affairs मतलब पूरे हफ्ते का Current Affairs आपको यहाँ मिलेगा। आज हम स्टार्ट करेंगे 18 मई से, 18 मई से और कहाँ तक हम कवर करेंगे? हम कवर करेंगे दोस्तों ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई तक। जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं वो आज हम यहाँ पर देखेंगे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। उसके पहले एक बात याद रखिएगा एक्सप्रेस वीडियो कोर्स के बारे में। दोस्तों Guidely ने एक एक्सप्रेस वीडियो कोर्स लॉन्च किया है जहां पर आपको प्रॉपर टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती हैं, 400 प्लस प्रैक्टिस पीडीएफ्स मिलते हैं, प्रैक्टिस क्विज है, weekly live doubt clearing session मिलता है आपको यहां पर, सीक्रेट टेलीग्राम ग्रुप भी इसके लिए आपको बनाया गया है। और दोस्तों ये इसकी यूएसपी है, यूनिक सेलिंग पॉइंट जिसे हम बोलते हैं लाइफ टाइम वैलिडिटी। यूट्यूब पर जितने भी कोर्सेज अभी भी अवेलेबल हैं कोई भी आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी प्रोवाइड नहीं कर रहा है, बट हम आपको बेस्ट कंटेंट के साथ लाइफ टाइम वैलिडिटी भी प्रोवाइड कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर्स का भी यहाँ पे कराया जाएगा दोस्तों, और आप सिलेक्शन लेते हैं तो 100% कैशबैक भी आपको मिलेगा दोस्तों। सारे के सारे टॉपिक कवर्स होंगे Abhijeet Sir के द्वारा यहाँ पर, ठीक है। मेंस के टॉपिक्स कवर किए जाएंगे और बाकी रीजनिंग भी है यहाँ पर दोस्तों, high level puzzles and setting arrangement, high level DI है यहाँ पर, रीजनिंग मिसलेनियस है, इंग्लिश लैंग्वेज है, A to Z complete arithmetic का है आपको यहाँ पर मिलेगा, और general banking and financial awareness दोस्तों। इसकी कॉस्ट है 1499। दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, नंबर पे कॉल कर सकते हैं और मेल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, India observes the national dengue day on which date annually? किस तारीख को राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है सिक्सटीन्थ ऑफ मई। 16 मई को हर साल क्या किया जाता है, जो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है वो डेंगू डे सेलिब्रेट करती है। डेंगू आपको पता है एक डिसीज़ है, एक रोग है जो मच्छर के काटने से होता है दोस्तों। और यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री की बात करें तो इसके मिनिस्टर आप सभी को पता है डॉक्टर हर्षवर्धन। देन आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन है, what is the theme of the world hypertension day observed every year on May seventeenth? मई 17 को जो वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, तो उसकी थीम क्या है इस बार, वो पूछा गया है दोस्तों। इसकी थीम है measure your blood pressure, control it, live longer to increase high blood pressure awareness in all populations around the world. तो दोस्तों थीम याद रखिएगा। देखिए डे में दो ही क्वेश्चंस आते हैं, या तो ये पूछा जाता है डे किस डेट में मनाया जाता है, या तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसकी थीम क्या है। तो बहुत सारे डेज ऐसे भी होते हैं जिनकी कोई थीम नहीं भी होती है। तो दोस्तों आपको डेट पता होनी चाहिए और अगर उसकी कोई थीम है तो थीम पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। As per the latest measures of economic support which have been announced by the finance minister, the borrowing limit of state has been increased. देखिए अभी आत्मनिर्भर भारत अभियान, ठीक है, आत्मनिर्भर भारत पैकेज एक पूरा का पूरा अनाउंस किया गया, जिसको बताया गया 20 लाख करोड़ का पैकेज है जो जीडीपी के 10% के बराबर होगा। तो उसी पैकेज में जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने जो स्टेट्स हैं उनकी बोरोइंग लिमिट को इंक्रीज करके कितना कर दिया, तो दोस्तों उनकी बोरोइंग लिमिट को इंक्रीज करके कर दिया है 5%। पहले कितनी थी दोस्तों? पहले थी 3%, याद रखिएगा पहले थी 3%, अब बढ़ा के कितना कर दिया 5%। और ये 3 और 5% किसका? तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, जीएसडीपी, ये जो टर्म है ना जीएसडीपी, देखिए जीडीपी तो आप जानते हैं, जीडीपी का मतलब क्या है? पूरे देश में, ठीक है, देश की जो भी भौगोलिक सीमाएं हैं उसके अंतर्गत जो वस्तुएं और जो सेवाएं हैं, गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस करी जाती हैं, उनकी जो टोटल वैल्यू होती है हम उसको जीडीपी कहते हैं। सेम एज एक स्टेट की बाउंड्री में जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होती हैं उनके वैल्यूएशन को, उनकी वैल्यू को हम जीएसडीपी कहते हैं। तो पहले जीएसडीपी के बिहाफ पर 3% बोरोइंग कर सकते थे, लेकिन 2020-21 के लिए बिकॉज ऑफ कोविड नाइनटीन के कारण इसको बढ़ा दिया गया है, 5% कर दिया गया। इसको बढ़ाने से जो स्टेट्स हैं इनको एक्स्ट्रा कितना अमाउंट मिल जा मिल सकता है, 4.28 लाख करोड़ इनको एक्स्ट्रा अमाउंट मिल सकता है। पहले कितना मिलता था? ये 6.41 लाख करोड़। देन अगला क्वेश्चन है the National Restaurant Association of India, short में हम इसको एनआरएआई के नाम से जानते हैं, has partnered with which company, किस कंपनी के साथ टाई अप किया है to build its own tech platform, अपना खुद का टेक प्लेटफॉर्म तैयार करने के लिए, जो किसके लिए काम आएगा, ऑनलाइन पेमेंट्स और डिजिटल ऑर्डरिंग। इस समय आप दोस्तों जान रहे हैं सारा का सारा जो सिस्टम है वो डिजिटल पे जा रहा है, तो अपना खुद का डिजिटल प्लेटफॉर्म जो कि क्या करेगा, डिजिटल ऑर्डरिंग और डिजिटल पेमेंट के लिए काम आएगा। तो ये किसके साथ टाई अप किया है, बिल्डअप करने के लिए, इसको बनाने के लिए। तो ये दोस्तों डॉट पे के साथ कॉन्टेक्ट किया है। डॉट पे, डॉट पे गुरुग्राम, ठीक है, जो पहले गुड़गांव था अब गुरुग्राम के नाम से जाना जाता है, तो वहां पे इसका हेडक्वार्टर है, तो गुड़गांव बेस्ड कंपनी है। और दोस्तों जो एनआरएआई की बात कर रहा था, National Restaurant Association of India, इसका भी हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में है। और इसके बारे में याद रखिएगा ये एपेक्स बॉडी है किसकी, ये food and beverage, F and B का मतलब है फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। Then who has been appointed as the new managing director of J and K Bank? Jammu and Kashmir Bank के नए मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बने हैं दोस्तों? तो इनका नाम है जुबैर इकबाल। क्या नाम है दोस्तों? जुबैर इकबाल, ठीक है। और दूसरी बात यहां पर याद रखिएगा, आर के छिब्बर यहां कंटिन्यू करेंगे बैंक के चेयरमैन। तो दो बातें याद रखिएगा, नए एमडी कौन बने हैं, जुबैर इकबाल, और चेयरमैन पूछ लिया जाए तो कौन है, आर के छिब्बर। और ये जो जुबैर इकबाल हैं कितने समय के लिए, 3 वर्ष के लिए। और दोस्तों जम, जम्मू एंड कश्मीर बैंक की बात कर रहे हैं तो हेड ऑफिस कहां पर है जम्मू एंड कश्मीर बैंक का, ये श्रीनगर में हेड ऑफिस है। देन आगे बढ़ते हैं, what is the theme of the International Museum Day observed every year on May 18? 18 मई को मनाया जाने वाला जो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस है, इसका विषय क्या है दोस्तों? तो इसका विषय है museum for equality, diversity and inclusion. क्या है? Museums for equality, diversity and inclusion. हर साल 18 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल म्यूजियम डे, याद रखिएगा। और म्यूजियम या आपको पता ही है, संग्रहालय में जो पुरानी चीजें हैं वो संग्रहित करके रखी जाती हैं, जिनसे आपको पुराने समय के बारे में पता चलता है। तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है आपको पीछे की बातें बताने में, ठीक है, जानकारी देने में तो बहुत बड़ा रोल होता है। तो दैट्स वाई ये डे क्या है, सेलिब्रेट किया जाता है। Then Benjamin Netanyahu is all set to lead Israel with a historic win. देखिए बेंजामिन नेतन्याहू अभी इजराइल के प्राइम मिनिस्टर थे और फिर से इजराइल में चुनाव हुए तो फिर से ये क्या बन गए, प्रधानमंत्री वहां के बन गए। तो ये यहां पर पूछा गया है अब ये कौन से टर्म के वहां पर प्रधानमंत्री बने हैं, तो ये पांचवें टर्म के प्रधानमंत्री बने हैं। कितने टर्म के? पांचवें टर्म के प्रधानमंत्री ये वहां पे बने हैं। और दोस्तों इस बार एक बात हुई है वो ये कि ये जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं इनको कोलिशन मतलब एक तरीके से साथ में आना पड़ा एक व्यक्ति के, एक पार्टी के जिसका नाम है, जो व्यक्ति हैं बेनी गैंट्ज, मतलब इनके और इनके बीच में टाई अप हुआ है इजराइल के पीएम बनने का। तो दोस्तों ये थ्री इयर्स के लिए है, तो 18 मंथ्स, 18 मंथ्स का टाई अप हुआ है। शुरुआत के 18 महीने बेंजामिन नेतन्याहू प्रधानमंत्री बनेंगे और जो बेनी गैंट्ज हैं ये बनेंगे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस। और उसके बाद दोस्तों अगले जो 18 महीने हैं, अगले 18 महीने में क्या होगा, जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं वो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस बन जाएंगे और बेनी गैंट्ज क्या बनेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे। ये टाई अप हुआ है दोनों के बीच में। Then International Day of Light is celebrated every year on 16th May. The first anniversary was celebrated in which year for the successful operations of laser by psychist Theodore Maiman. देखिए जो साइकिस्ट हैं थियोडोर मैमन, इन्होंने सक्सेसफुल ऑपरेशन किया था लेजर के द्वारा। तो इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट जो हर साल 16 मई को सेलिब्रेट किया जा, जा, जाता है, पूछा यह जा रहा है कि सबसे पहले कब सेलिब्रेट किया गया था, तो सबसे पहले 1960 में सेलिब्रेट किया गया था दोस्तों। Then the Union HRD Minister has e-launched 7 titles on psycho-social impact of pandemic and lockdown and how to cope with. देखिए psycho-social impact of pandemic, pandemic का मतलब है महामारी, कोविड नाइन्टीन की बात हो रही है, तो उसका क्या psycho-social impact है, ठीक है, और lockdown and how to cope up, इससे कैसे लड़ा जाए, तो इस पर इन्होंने क्या किए हैं, 7 टाइटल्स लॉन्च किए हैं। अब ये सीरीज पब्लिश कौन करेगा, बुक्स के रूप में कौन पब्लिश करेगा, तो बुक्स के रूप में पब्लिश करेगा एनबीटी। एनबीटी का फुल फॉर्म है नेशनल बुक ट्रस्ट, जिसका हेड ऑफिस कहां पर है, न्यू दिल्ली में है, याद रखिएगा इस बात को। Then what is the theme of World Telecommunication and Information Society Day observed every year on May 17? 17 मई को मनाया जाता है हर साल क्या, विश्व दूरसंचार और सूचना सोसाइटी दिवस। तो इसकी थीम पूछी गई आपसे, क्या है इसकी थीम? इसकी थीम है कनेक्ट 2030। आईसीटी, आईसीटी का फुल फॉर्म है यहाँ पर information and communication technology for the sustainable development goals, SDG, ये थीम है इसकी। Then the low profile ceremony, ठीक है, एक क्या किया गया, एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है to commission the seventh M K fourth landing craft utility. देखिए क्या हुआ है, इंडियन नेवी में सातवां जो ये क्राफ्ट, जो लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी है, इसको शामिल किया गया। तो जब भी कोई जहाज या कोई शिप शामिल किया जाता है तो सेरेमनी होती है, तो लो प्रोफाइल सेरेमनी सेलिब्रेट करी गई इसको शामिल करने के लिए। I N का मतलब है इंडियन नेवी, एल सी यू का मतलब है यहाँ पर लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी, याद रखिएगा, और एल फिफ्टी सेवन नाम दिया गया है। वॉज हेल्ड इन, ये कहाँ पर हुई, तो ये पोर्ट ब्लेयर। कहाँ पे? Port Blair. पोर्ट ब्लेयर क्या है, अंडमान एंड निकोबार की कैपिटल है।
देन दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Who among the following has started has shared the second spot with Reuben brothers in UK rich list 2020। United Kingdom की रिच लिस्ट 2020 के अकॉर्डिंग सेकंड स्पॉट पर किस व्यक्ति रूबेन ब्रदर्स के साथ किसने शेयर किया है? तो दोस्तों ये इंडिया से ही हैं, हिंदुजा ब्रदर्स, इन्होंने शेयर किया है हिंदुजा ब्रदर्स। दोस्तों एक कंपनी आप जानते हैं, मोटर व्हीकल में एक कंपनी है जिसका नाम है अशोका लेलैंड, आप समझते हैं। तो ये हिंदुजा ग्रुप की ही कंपनी है, समझ लीजिए। हिंदुजा ब्रदर्स को इंडिया में आप इसी के नाम से जान लीजिए, अशोका लेलैंड, ठीक है। तो यूके की रिच लिस्ट में क्या है, सेकंड नंबर पे हैं। तो फर्स्ट लिस्ट में जो फर्स्ट नंबर पे है वो कौन है? वो है ब्रिटिश इन्वेंटर एंड एंटरप्रेन्योर, इनका नाम है जेम्स डायसन, ये टॉप पे हैं, याद रखिएगा। Then the UN General Assembly declared the International Day of Living Together in Peace on which date in an effort to mobilize the international community to promote peace. देखिए शांति को प्रमोट करने के लिए, पीस को प्रमोट करने के लिए यूएन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर किया international day of living together in peace. ये किस तारीख को? तो दोस्तों मई सोलह, मई सोलह को मनाया जाता है, मई सोलह, ठीक है। Then former rugby league captain Arthur Symmons who passed away recently belong to which country? ठीक है, मतलब जो रग्बी खेलते थे, ठीक है, और ये कैप्टन, इनका नाम कैप्टन आर्थर सम्मन्स, तो ये अभी एक्सपायर हो गए हाल ही में, तो ये किस देश से थे? ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया से थे। कहाँ से थे? ऑस्ट्रेलिया से थे। Then the center has launched an online dashboard to monitor movement of migrant workers. देखिए माइग्रेंट वर्कर्स का मतलब है प्रवासी मजदूर, जो एक एक जगह से दूसरी जगह क्या कर रहे हैं, पहुंच रहे हैं, मतलब एक तरीके से अपने घर पहुंच रहे हैं। तो क्या है, उन पर नजर रखने के लिए एक डैशबोर्ड लॉन्च किया गया। तो उस डैशबोर्ड को किसने डेवलप किया? Who among the following has developed the online dashboard? Online dashboard किसने डेवलप किया है? डीएमए जिसे हम कहते हैं national disaster management authority, national disaster management authority, याद रखिएगा, ये फुल फॉर्म यहां पर लिखा हुआ है, national disaster management authority. Then आगे बढ़ते हैं दोस्तों, the Madhya Pradesh government has launched which initiative to provide shoes and slippers to migrant labourers going barefoot. जो माइग्रेंट क्या है, लेबरर्स हैं, जो प्रवासी मजदूर अपने घर जा रहे हैं और जो नंगे पैर जा रहे हैं, तो उनको शूज और स्लीपर देने के लिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया है? इस इनिशिएटिव का नाम है दोस्तों चरण पादुका। क्या नाम है? Charan Paduka. Then health minister, health minister Harshvardhan, doctor Harshvardhan है, will represent India at the W H O. W H O का मतलब है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की ये जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है जो 18 मई को हो रही है, तो ये कौन से नंबर की वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है, मतलब विश्व स्वास्थ्य सभा। तो इसमें भारत से जो ये डॉक्टर हर्षवर्धन है ये इसका प्रतिनिधित्व करेंगे, रिप्रेजेंटेशन करेंगे। तो कौन से नंबर की है ये? Seventy third, seventy third world health assembly, याद रखिएगा।
Then name the initiative announced by the finance minister to provide psychological support to student, teachers and families for their mental health and emotional wellbeing. मतलब उस इनिशिएटिव का नाम बताइए जो फाइनेंस मिनिस्टर ने बताया है, जो कि साइकोलॉजिकल सपोर्ट देगा किसे, student, teachers and families for their mental health and emotional wellbeing. तो दोस्तों इसका नाम है मनोदर्पण। मनोदर्पण पीएम ई विद्या में ही एडेड है ये मनोदर्पण, याद रखिएगा। Then who will head the Ayush Task Force which has recently been constituted by the Maharashtra government? देखिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में एक आयुष टास्क फोर्स का गठन किया है। देखिए आयुष टास्क फोर्स, आयुष का मतलब दोस्तों कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए सबसे पहले बात यही बताई जा रही है कि इम्यूनिटी सिस्टम जो है आपका वो क्या होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए। तो आयुष, यहाँ पर आयुर्वेदा है, ठीक है, योगा है, यूनानी है, सिद्धा है, होम्योपैथी है। तो ये Ayush task force Maharashtra government के द्वारा बनाई गई है, जिसका काम यही होगा जगह जगह जाके लोगों को अवेयर करना, जिससे उनका इम्यून सिस्टम जो है वो इंक्रीज हो सके, बढ़ सके। तो दोस्तों ठीक है, तो इसके हेड कौन बनाए गए हैं? डॉक्टर तात्या राव लहाने, डॉक्टर तात्या राव लहाने, और महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया। अगला क्वेश्चन है अलीबाबाज जैकमा। अलीबाबा के फाउंडर हैं जैकमा। अलीबाबा क्या है, वर्ल्ड की आप कह सकते हैं कि चाइना की तो है ही है, ठीक है, बट एशिया में भी आप कह सकते हैं क्या है, सबसे बड़ी रिटेल कंपनी है, e commerce company. Has recently resigned as the board member of which company. ये जो जैकमा है इन्होंने अभी हाल ही में अपना इस्तीफा दे दिया, तो किस कंपनी ने कैसे इस्तीफा दिया है? तो सॉफ्ट बैंक से इस्तीफा दिया है दोस्तों। सॉफ्ट बैंक ग्रुप ये जापान का है और सॉफ्ट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Tokyo, Japan. Then which division of railway has developed a robotic device rail boat? Robotic device rail boat develop किया गया है। अब बोट अगेन ऑब्वियसली बोट का मतलब है रोबोट, तो क्या होगा, ये स्ट्रेंथन, ठीक है, शक्ति प्रदान करेगा हॉस्पिटल्स को, ठीक है, केयर करने में, हॉस्पिटल मैनेजमेंट के फंक्शंस में, जिससे वो क्या कर सकें दोस्तों, जिससे जो ये कोविड नाइन्टीन के पेशेंट हैं उन तक ज़्यादा कम से कम हमारा क्या हो सके, कॉन्टैक्ट हो सके। तो उसके लिए बोट डेवलप किए गए हैं। तो ये डेवलप किसने किया है? ये डेवलप किया है साउथ सेंट्रल रेलवे। और दोस्तों साउथ सेंट्रल रेलवे की जो जोन है इसका हेडक्वार्टर है सिकंदराबाद। कहाँ पर है हेडक्वार्टर है इसका दोस्तों? सिकंदराबाद, याद रखिएगा, ठीक है, ये पूछा जा सकता है S C R south central railway का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो Secunderabad. Then according to Goldman Sachs, ठीक है, यूएस की कंपनी है, India's GDP likely to fall by, India की जीडीपी के बारे में प्रोजेक्शन बताया है कि जून क्वार्टर, जून क्वार्टर मतलब अप्रैल मई जून की बात करें, जो ये फर्स्ट क्वार्टर है 2020-21 का, इसको क्या किया है, अगेन कितने प्रतिशत गिरेगी जीडीपी, ये बात कही गई, तो ये 45% जीडीपी गिरेगी। और जो पूरे ईयर के लिए फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए कितना कितना बात कही है इन्होंने कि फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए जो जीडीपी फॉरकास्ट है वो रहेगा माइनस फाइव परसेंट। इसके पहले इन्होंने अनाउंस किया था माइनस फोर परसेंट, तो माइनस फोर परसेंट को और एक तरीके से कम कर दिया गया है, कितना कर दिया गया, माइनस फाइव परसेंट।
Then World's AIDS Vaccine Day is observed annually on which date to spread awareness regarding the importance of HIV vaccine. World AIDS Vaccine Day कब मनाया जाता है? ये 18 मई को मनाया जाता है। कब? 18 मई को। और इसे HIV vaccine awareness day के नाम से भी जानते हैं, HIV vaccine awareness day. ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। Then billionaire Saleh Abdullah Kamel who passed away recently belong to which country? जो बिलेनियर हैं अरबपति सलेह अब्दुल्ला कामेल, इनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस देश से थे? तो दोस्तों ये सऊदी अरबिया से थे। देन इंडिया पोस्ट, ठीक है, भारतीय डाक की बात कर रहे हैं। India Post Mumbai has released a special postal cover which has been dedicated to. Special postal cover इन्होंने एक जारी किया है जो किसको डेडिकेट किया है? तो ये डेडिकेट किया गया है माइग्रेंट वर्कर्स को, जो प्रवासी मजदूर हैं उनको डेडिकेट किया गया है। उस, उस पर ही एक डाक कवर जो है वो जारी किया गया है। इंडिया पोस्ट की बात करें दोस्तों तो इंडिया पोस्ट का हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में है और ये ministry of ministry of electronics and communication technology के अंतर्गत कार्य करता है, जिसके मिनिस्टर हैं रविशंकर प्रसाद। कौन है? रविशंकर प्रसाद, याद रखिएगा। Then US based General Atlantic is all set to buy percent stake in Jio platform for 6598 crore. 6598 crore रुपए में जियो में कितनी हिस्सेदारी जनरल एटलांटिक ने खरीदी है दोस्तों। जियो इस समय क्या कर रहा है, अपने स्टेक को कई कंपनियों को सेल आउट कर रहा है, जिसमें सबसे पहली थी फेसबुक। फेसबुक ने 9.99% स्टेक जो है वो परचेज किया था। अब यहाँ पर इनके बारे में पूछा जा रहा है जनरल एटलांटिक, तो जनरल एटलांटिक ने 1.34% स्टेक जो है वो जियो में खरीदा है। कितने रुपए में? तो 6598 crore. Then name the two girls recognized by US President Donald Trump as coronavirus heroes. Coronavirus heroes के रूप में दो गर्ल जिनका और जिनको रिकॉग्नाइज किया है यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने, उनका नाम बताइए। तो उनका नाम है लैला खान एंड श्रव्या अनाप, श्रव्या अनापरेड्डी। ठीक है, याद रखिएगा। अब ये जो लैला खान है ये पाकिस्तानी ओरिजिन से हैं, लेकिन ये जो श्रेया है ये कहाँ से हैं? ये इंडियन ओरिजिन से हैं। Then the ministry of culture hosted a webinar. Webinar मतलब वेबसाइट के माध्यम से या ऑनलाइन माध्यम से जब हम कोई सेमिनार ऑर्गेनाइज करते हैं तो उसे हम वेबिनार बोलते हैं। तो webinar on revitalising museums and cultural spaces on the international museum day. When is the international museum day observed? अभी हम लोगों ने पढ़ा था इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाया जाता है, तो दोस्तों इंटरनेशनल म्यूजियम डे 18 मई को मनाया जाता है। Then government has implemented the recommendation of which committee related to creating border infrastructure. देखिए बॉर्डर का मतलब है सीमाएं, तो देश की सीमाओं पर इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए जिससे हमारी सीमाओं तक पहुंच है वो आसान हो सके, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने किस कमेटी की रिकमेंडेशन को इंप्लीमेंट किया है? तो ये है lieutenant general D B Shekatkar. Lieutenant general D B Shekatkar.
Then which of the following country has launched a new unit to step up defense in outer space? Outer space में, ठीक है, डिफेंस को, अ, स्टेप अप करने के लिए एक, एक कदम आगे बढ़ाने के लिए किस कंट्री ने लॉन्च किया है? तो ये है जापान है। और लॉन्च क्या किया दोस्तों? ये new space defence unit to monitor and counter threats to the country satellites, ठीक है। ये स्पेस ऑपरेशन, इसका नाम है स्क्वाड्रन। क्या नाम है दोस्तों? स्क्वाड्रन, ये आपको याद रखना है, that's it. Then which bank has launched India's first zero contact video KYC saving account? दोस्तों आरबीआई ने वीडियो केवाईसी जारी किया था। वीडियो केवाईसी का मतलब है, ठीक है, कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आप केवाईसी कर सकें। जैसे ई केवाईसी में आधार आता है ना, तो वीडियो केवाईसी मतलब वीडियो के माध्यम से नो your customer के जो नॉर्म्स हैं उनको फुलफिल किया जा सके। तो वीडियो केवाईसी सेविंग अकाउंट्स के लिए किसने लॉन्च किया और यह भारत का पहला बैंक बन गया, तो यह है कोटक महिंद्रा बैंक। तो इसके जो अपना सेविंग अकाउंट है जिसका नाम है कोटक 811 सेविंग अकाउंट, ठीक है, तो इसके लिए इसने क्या किया है, लॉन्च किया है। अभी ट्रायल बेसिस पर है, याद रखिएगा। और इसकी फिलॉसफी क्या है, कोटेक्स डिजिटल फर्स्ट स्ट्रेटजी, मतलब जो भी डिजिटल चीजें हैं वो सबसे पहले अपनाएगा। तो इसकी फिलॉसफी यही है, Kotak digital first strategy. Then BSE and NSE, Bombay Stock Exchange and National Stock Exchange have cut the annual listing fee. जो एनुअल लिस्टिंग फी होती है ना एसएमई प्लेटफॉर्म्स के लिए, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, ये कितने प्रतिशत से घटा दी है due to corona virus pandemic? तो इसे 25% से घटा दिया गया है। कितने परसेंट से? 25% से। Then आगे बढ़ते हैं, रत्नाकर मटकरी, इनका हाल ही में निधन हो गया, ये फेमस क्या थे? तो रत्नाकर मटकरी ये फेमस क्या थे दोस्तों? फेमस राइटर। और ये कौन से राइटर थे? मराठी राइटर थे। Then which of the following digital payment company has launched e Finclusive AEPS? AEPS का मतलब है दोस्तों Aadhaar enable payment system. AEPS full form याद रखिएगा। वैसे इस तरीके से लिखा जाता है AEPS मतलब आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। ये 2.0 ई फिनक्लूसिव ये किसने लॉन्च किया है? तो ये फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स, जिसका हेडक्वार्टर है दोस्तों चेन्नई में, इसने लॉन्च किया है बैंकों के लिए कि क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल पहुंच रिमोट एरियाज में बना सकें। Then NABARD has extended a कितने rupee special liquidity facility cooperative banks और आरआरबी को <clears throat> दिया गया है, किसके द्वारा? नाबार्ड के द्वारा। तो नाबार्ड ने कितना एक्सटेंड किया है? तो ये अमाउंट है 20,500 करोड़, 20,500 करोड़ रुपए का अमाउंट है। इस अमाउंट में कोऑपरेटिव बैंक को मिलेगा 15,200 करोड़ और रीजनल रूरल बैंकों को मिलेगा 5,300 करोड़। और ये सभी राज्यों की बात हो रही है, पूरे देश की बात हो रही है। Then who among the following has been appointed as the new president of World Health Assembly? ये जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की बात हम कर रहे थे ना, ये जो सेवेंटी थर्ड इसके पहले बात करी थी अभी क्वेश्चन में, तो इस वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने? तो ये बने हैं केवा बेन, केवा बेन, याद रखिएगा। Then which company is all set to acquire PepsiCo stake in Nourish Nourishco beverage with the focus on building a strong packaged beverages market. Beverage का मतलब होता है पेय पदार्थ, जितनी भी कोल्ड ड्रिंक्स हैं वो सब किस में आती हैं, बेवरेजेस में आती हैं, ठीक है। मतलब किसी भी प्रकार की कोई भी ड्रिंक हो आप कह सकते हैं उससे बेवरेज है, ठीक है। तो अगेन अब पेप्सिको का स्टेक है जो नरिश कंपनी में, वो कौन खरीदने जा रहा है, तो ये खरीदने जा रहा है टाटा कंज्यूमर, ठीक है। कौन खरीदने जा रहा है, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड, पूरा फुल फॉर्म है T C P L, T C P L याद रखिएगा। देन नाडा, ठीक है, अगेन याद रखिएगा, NADA has provisionally suspended which two athletes for violating anti doping rules. Anti doping rules का जो उल्लंघन है करने के लिए नाडा ने किन दो एथलीट को क्या कर दिया, सस्पेंड कर दिया। इनका नाम है सविता कुमारी एंड अंकित सिसोदिया। सविता कुमारी एंड अंकित सिसोदिया। नाडा का फुल फॉर्म है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। और ये जो दोनों पर्सन हैं इसके बारे में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये किस खेल से बिलोंग करते थे, तो ये क्या थे, पावर लिफ्टर। क्या थे, power lifter. Then who among the following has won the 2019 Alexander Dalrymple Award? Alexander Dalrymple Award ये यूके की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो ये किसको मिला है, ये मिला है वाइस एडमिरल विनय बधवर को, vice admiral Vinay Badhwar. Which state has recently launched a cyber security incubator program hack? ये साइबर सिक्योरिटी इंक्यूबेटर प्रोग्राम है, ठीक है, फॉर स्टार्टअप इन इंडिया, ठीक है। तो किसने लॉन्च किया, इसको लॉन्च किया है कर्नाटका गवर्नमेंट में। देखिए गवर्नमेंट की जितनी भी ऐप बनाई जा रही हैं, अगर उसमें कोई सिक्योरिटी प्रॉब्लम है तो उसको इसके द्वारा क्या किया जाएगा, सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये प्रोग्राम इंप्लीमेंटेड बाय किसके द्वारा है, साइसेक, साइसेक विच इज, ये साइसेक क्या है, states COE, centre of excellence in cyber security. ये स्टेट का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है साइबर सिक्योरिटी में। Then what is the theme for World Meteorology Day observed annually on twentieth May? World Meteorology Day, ठीक है, जो कि हर साल 20 मई को मनाया जाता है, तो इसकी थीम क्या है दोस्तों? इसकी थीम है मेजरमेंट फॉर ग्लोबल ट्रेड। देखिए मेट्रोलॉजी का मतलब क्या होता है, मेट्रोलॉजी का मतलब है यहाँ पर is the study of measurement. Metrology क्या होती है दोस्तों, स्टडी ऑफ मेजरमेंट, ठीक है। मैं मापन की बात कर रहा हूं यहाँ पर, स्टडी ऑफ मेजरमेंट को हम मेट्रोलॉजी कहते हैं। इसी में एक शब्द आ जाता है, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, वो होता है मीटीरियोलॉजी, ठीक है। मीटीरियोलॉजिकल वो मौसम से संबंधित होता है, वेदर एंड क्लाइमेट। ये मेट्रोलॉजी ये क्या है, study of measurement. Then Purushottam who passed away recently was a famous. Purushottam, Purushottam जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो प्रसिद्ध क्या थे, ये प्रसिद्ध म्यूजिशियन थे। क्या थे, प्रसिद्ध म्यूजिशियन, वेटरन ड्रम्स प्लेयर, ये क्या थे, ड्रम प्लेयर थे, म्यूजिक कंडक्टर, ठीक है, याद रखिएगा इनके बारे में।
Then world bee day, विश्व मधुमक्खी दिवस, ठीक है, is celebrated every year on which date, किस तारीख को मनाया जाता है? टू रेज अवेयरनेस, ठीक है, किसके लिए? अवेयरनेस के लिए, about the role of bees, मधुमक्खियों के रोल के लिए, in keeping the planet healthy. आप देखते हैं जब भी हेल्थ की बात आती है तो उसमें शहद बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो शहद हमें किससे मिलता है? मधुमक्खियों से। तो प्लैनेट को हेल्दी रखने में बीज का क्या रोल है, इसके लिए विश्व मधुमक्खी दिवस हर साल किस वर्ष, हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? ये 20 मई को मनाया जाता है दोस्तों। कब? 20 मई को, याद रखिएगा, ठीक है, बीस, twenty May. Then the Nepal government has decided to publish new map. Nepal government ने डिसाइड किया है कुछ नए मैप पब्लिश करने के लिए, which includes which of India's region. अब इंडिया का कौन सा रीजन उसने अपने में दिखाया है, और ये बात कही है कि हम बातचीत से इसको सॉल्व भी कर लेंगे, ये भी बात कही गई है। तो दोस्तों ये जो रीजन है ये है लिपुलेख एंड कालापानी। क्या है? लिपुलेख एंड कालापानी, जो कि भारत का हिस्सा है, लेकिन नेपाल के नए मानचित्र में इसको दर्शाया गया है कि ये नेपाल का हिस्सा है। Then which app has been launched by Union HRD Minister to take mock test for JEE Main NEET 2020? JEE Mains और नीट 2020 के मॉक टेस्ट देने के लिए यूनियन एचआरडी मिनिस्टर ने कौन सी ऐप को लॉन्च किया है दोस्तों? इसका नाम है नेशनल टेस्ट अभ्यास, नेशनल टेस्ट अभ्यास। Then the Ministry of Housing and Urban Affairs has announced the result of star rating of garbage free city. Garbage free city का मतलब है कचरा मुक्त जो शहर हैं उनकी star rating Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा कंफर्मेशन दिया गया। तो कितनी सिटीज ऐसी हैं जो 5 स्टार की लिस्ट में है, मतलब वो कचरा मुक्त सिटी हैं, वहां पर कचरा नहीं है। देन तो ये 6 शहर हैं दोस्तों, 6 शहर हैं। 5 तो यहाँ पर कंफर्मेशन बताया गया, अंबिकापुर, राजकोट, सूरत, मैसूरू, इंदौर एंड नवी मुंबई। तो इंदौर पहले से ही है, ये 5 जो है अनाउंस किए गए हैं। और दोस्तों 65 सिटीज़ यहाँ पर 3 स्टार रेटिंग दी गई और 70 सिटीज़ को यहाँ पर 1 स्टार की रेटिंग दी गई है। याद रखिएगा, जितने ज़्यादा स्टार मतलब उतना ही वो कचरा रहित शहर हैं। Then name the company which has made several types of robots. बहुत तरीके के रोबोट्स बनाए हैं जो कि मेडिकल स्टाफ को हेल्प कर रहा है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। तो ये किसने बनाए हैं? ये क्लब फर्स्ट ने बनाए हैं। क्लब फर्स्ट, क्लब फर्स्ट कहाँ की कंपनी है? तो ये जयपुर बेस्ड कंपनी है। कहाँ की? Jaipur based company. Then Flipkart has announced a partnership with which company? Flipkart ने किस कंपनी के साथ अपनी पार्टनरशिप अनाउंस करी है होम डिलीवरी के लिए इसेंशियल आइटम्स, जो इसेंशियल आइटम्स हैं, आवश्यक वस्तुएं, उनकी होम डिलीवरी के लिए एक सेफ सप्लाई चेन के माध्यम से 26 शहरों में। तो ये पार्टनरशिप करी गई है किसके द्वारा? विशाल मेगा मार्ट। विशाल मेगा मार्ट जिसका हेडक्वार्टर है Gurugram, Haryana. Then Who is the head of the ICC? ठीक है, International Cricket Council committee which has recommended the ban on use of saliva to shine the ball to mitigate risk posed by the COVID nineteen virus. Corona virus का जो रिस्क है आप जानते हैं क्या है, छूने से फैलता है, तो बॉल पर जो सलाइवा का इस्तेमाल है उसको बैन करने के लिए जो आईसीसी की कमेटी बनाई गई उसके हेड का नाम पूछा गया है, तो उसके हेड का नाम है अनिल कुंबले। क्या नाम है? Anil Kumble. Then spiritual leader Dev Prabhakar Shastri, ठीक है, इनको दद्दा जी के नाम से जाना जाता था, तो ये इनका हाल ही में निधन हो गया। ये किस राज्य से संबंध रखते थे? तो ये किससे राज्य से थे? ये मध्य प्रदेश से थे। पूरा नाम याद रखिएगा, दद्दा जी के नाम से तो फेमस थे, ठीक है, तो अगेन देव प्रभाकर शास्त्री याद रखिएगा। देन आगे बढ़ते हैं। The central government has announced the reproduction in EPF contribution, sorry reduction, reproduction नहीं, reduction in EPF contribution from 12% से कितने प्रतिशत तक का कंट्रीब्यूशन जो ईपीएफ में है वो घटा दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो 12 से 2% घटा के इसको कितने पर ले आए हम? 10% पर ले आए हैं। कितने पर? 10%। पहले 12% कंट्रीब्यूशन देना होता था, अब 10% कंट्रीब्यूशन देना होगा। फ्रॉम कब से कब तक? मई से लेकर के जुलाई तक, दिस ईयर। दिस ईयर का मतलब है 2020-21। देन आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Which state is all set to launch the Rajiv Gandhi Nyay Yojana? Rajiv Gandhi Nyay Yojana कौन से राज्य ने लॉन्च करी है? ठीक है, 21 मई को, कब 21 मई को ही क्या होता है, पीएम, फॉर्मर पीएम है डेथ एनिवर्सरी। अब फॉर्मर पीएम इन्हीं की बात हो रही है, राजीव गांधी। राजीव गांधी की डेथ एनिवर्सरी के टाइम पर राजीव गांधी न्याय योजना। अब न्याय योजना ये कांग्रेस ने अनाउंस करी थी 2019 के जो चुनाव हुए थे उस समय। न्याय का मतलब क्या है दोस्तों? न्याय का मतलब है न्यूनतम आय योजना। क्या मतलब है? न्यूनतम आय योजना। तो यहाँ पर किसने लॉन्च करी है? तो ये कांग्रेस की ही सरकार है छत्तीसगढ़ में। तो छत्तीसगढ़ के जो सीएम हैं जिनका नाम है भूपेश बघेल, उन्होंने इसको अनाउंस किया 21 मई को, याद रखिएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, सत्तावन सौ करोड़, 5700 करोड़ रुपए ये सीधे तौर पे ट्रांसफर किए जाएंगे 19 लाख फार्मर्स के अकाउंट में, 19 लाख फार्मर्स के अकाउंट में, ठीक है, 4 इंस्टॉलमेंट्स में सीधे सीधे ट्रांसफर किए जाएंगे। Then Flipkart has tied up with which insurance provider to offer digital motor insurance policy for its customers? Flipkart के जो कस्टमर्स हैं उनको डिजिटल मोटर इंश्योरेंस पॉलिसी मिल सके तो इसके लिए फ्लिपकार्ट ने किस कंपनी के साथ टाई अप किया है? तो इसके लिए टाई अप किया है Bajaj Allianz General Insurance. Then India has pledged how much amount to the UN agency? India जो है वो यूएन की जो एजेंसी है उसको कितना अमाउंट देने जा रही है, जो किसके लिए काम कर रही है, ये जो फिलिस्तीन के जो रिफ्यूजीज हैं in support of its core programme and services, जो फिलिस्तीनी शरण शरणार्थी हैं उनके लिए कितना अमाउंट देने जा रही है? तो ये 2 मिलियन अमाउंट देने जा रही है, 2 million. Then who has recently been appointed the new WHO executive board chairman? तो ये WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड चेयरमैन में कौन शामिल होने जा रहे हैं, कौन नए चेयरमैन बनने जा रहे हैं? तो ये बनने जा रहे हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। कौन? डॉक्टर हर्षवर्धन। और 3 वर्ष के लिए बनेंगे। और ये किसका स्थान लेंगे? ये दोस्तों स्थान लेंगे डॉक्टर हिरोकी नाकाटानी जो कि जापान के हैं, इनका स्थान लेंगे। अभी तक ये थे, ठीक है, अब कौन बनेंगे? Doctor Harshvardhan. Then which bank has launched a special gold loan, ठीक है, business vertical aimed at providing hassle free credit, मतलब गोल्ड लोन प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है, at the time of financial emergency लोगों को इस समय पैसे की आवश्यकता है, तो किसने गोल्ड लोन संबंधित एक स्कीम जो है वो लॉन्च करी है? तो ये किसने लॉन्च करी है दोस्तों? ये कैनरा बैंक ने लॉन्च करी है। Then UNICEF, United Nations International Children's Emergency Fund, इसने टाइड अप किया है, has partnered with which company, किस कंपनी के साथ, to support children and families, बच्चे और उनके परिवार जो कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड हैं। अब कहाँ पर? तो सब सहारा अफ्रीका, तो यहाँ पर, ठीक है, उनको सपोर्ट देने के लिए एयरटेल अफ्रीका के साथ टाई अप किया है किसने? यूनिसेफ ने। किसने? यूनिसेफ। अब Facebook has launched which new e commerce venture? Facebook ने नया ई कॉमर्स वेंचर जो लॉन्च किया है, जो स्मॉल बिजनेसेस को प्रमोट करेगा, यहाँ पर इस ऑनलाइन स्टोर के माध्यम से वो अपने प्रोडक्ट्स को सेल आउट कर सकेंगे। तो इसका नाम क्या दिया है? इसका नाम दिया है फेसबुक शॉप्स। क्या नाम दिया है? Facebook shops. वैसे भी आप सभी लोग फेसबुक चला रहे होंगे लगभग, तो आप देखते हैं उसमें एक बाजार का ऑप्शन आता है। तो अब ऐसा ही एक और प्लेटफॉर्म गवर्नमेंट लॉन्च कर रही, मतलब सॉरी फेसबुक लॉन्च कर रहा है फेसबुक शॉप्स के माध्यम से। Then which of the following state UT government, state या UT government has started the Sukoon, Sukoon, ठीक है, अब सुकून क्या है? ये कोविड नाइनटीन इनिशिएटिव है to beat the psychological impact of lockdown. जो साइकोलॉजिकल इंपैक्ट है लॉकडाउन का, उससे लड़ने के लिए सुकून नाम का जो स्टार्ट, जो एक इनिशिएटिव है वो किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है Jammu and Kashmir government, Jammu and Kashmir government. और जम्मू एंड कश्मीर क्या है? ये इस समय यूनियन टेरिटरी है। Then which of the country has become the world's first to bring the digital immunity passport seeking a safer return to workplaces after the lockdown? तो डिजिटल इम्यूनिटी पासपोर्ट लॉन्च करने वाला पहला देश कौन सा है दोस्तों? तो ये पहला देश है एस्टोनिया। एस्टोनिया। अब एस्टोनिया की बात आए तो इसकी कैपिटल याद रखिएगा, कैपिटल है इसकी टैलिन, ठीक है, और इसकी करेंसी एस्टोनिया की क्या है? यूरो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेशनल एंटी टेररिज्म डे अब again is observed annually on which date? National anti terrorism day किस तारीख को मनाया जाता है? तो 21 मई को मनाया जाता है। और ये भी दोस्तों जो फॉर्मर पीएम थे राजीव गांधी, उनकी इसी दिन डेथ हुई थी, तो उसी डेथ एनिवर्सरी के लिए इसको क्या किया जाता है, मनाया जाता है anti terrorism day.
तो which of the following writer has released his new Hop On My Adventures on Boat Trains and Planes. ये एक बुक का नाम है Hop On My Adventures on Boats Trains and Planes. ये किसने लिखी है? तो ये रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। किसने लिखी है? Ruskin Bond. Then which of the following material is all set to be used in rural road construction. जो गांव की जो सड़कें हैं उनके कंस्ट्रक्शन में अब कौन सा मटेरियल इस्तेमाल किया जाएगा और ये जो सड़कें बन रही हैं किस स्कीम के अंतर्गत बन रही हैं? तो PMGSY प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, और ये थर्ड है PMGSY third. प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 को लॉन्च हुई थी, तब से लेकर के अभी तक चल रही है। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है विलेज को सिटी से जोड़ना, विलेज को शहर से जोड़ने वाली एक all weather road connectivity provide करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य होता है। तो अब क्या यहाँ पर कॉयर जियो टेक्सटाइल्स का इस्तेमाल किया जाएगा सड़कों को बनाने के लिए। दोस्तों आप देखते होंगे जो आप इसको कॉयर जियो टेक्सटाइल गूगल पे डालिएगा आपको मटेरियल दिख जाएगा, आप अपने आप समझ जाएंगे कि ये टेक्सटाइल कैसा होता है, जूट होता है एक तरीके का, आप देखिएगा। Then which of the state has launched the Tatpar scheme to collect information about migrant workers walking on national highway? जो नेशनल हाईवे पे पैदल चल रहे हैं माइग्रेंट वर्कर्स, तो उनकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए और उनके लिए कोई ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी का अरेंज करने के लिए कौन से राज्य ने तत्पर नाम की योजना को लागू किया है? तो ये लागू किसने किया है? झारखंड गवर्नमेंट ने, झारखंड गवर्नमेंट ने। Then Maharashtra government has launched which initiative which focuses on the welfare of farmers across the state? Maharashtra government ने कौन से इनिशिएटिव को लॉन्च किया जो कि वहाँ के जो फार्मर्स हैं उनके वेलफेयर के लिए इसको लॉन्च किया गया है? तो इसका नाम है मी अन्नपूर्णा। क्या नाम है? मी अन्नपूर्णा। ये इनिशिएटिव किसका है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट। किसके लिए? Welfare of the farmers across the state, राज्य के रहने वाले जितने भी किसान हैं उनके वेलफेयर के लिए, उनके कल्याण के लिए। Then the government of which state has launched startup fund? कौन सी राज्य की सरकार ने एक स्टार्टअप फंड लॉन्च किया है to encourage youth for entrepreneurship? जो युवा वर्ग है उनको एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है बिजनेस वगैरह करने के लिए प्रोत्साहित करना। तो इसके लिए स्टार्टअप फंड किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया है उत्तर प्रदेश ने, ठीक है। और इसका नाम दिया गया है उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड। लॉन्च किया उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर योगी आदित्यनाथ, और इसके लिए उन्होंने पहली इंस्टॉलमेंट भी दे दी फिर 15 करोड़ रुपए की किसको? सिडबी। सिडबी का हेड ऑफिस ही कहाँ पर है? दिल्ली, सॉरी लखनऊ में। तो सिडबी को पहली इंस्टॉलमेंट जो है वो पे कर दी गई इस फंड को शुरू करने के लिए। Then नारडेको के महानिदेशक के रूप में who has been appointed as the director general of NARDECO, ठीक है। अब नारडेको का मतलब है यहाँ पर national real estate development council. तो इसके डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? राजेश गोयल। फुल फॉर्म अभी बता ही चुका हूं, national real estate development council. ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who has recently resigned as the prime minister of Lesotho? Lesotho के प्रधानमंत्री के रूप में किसने अभी इस्तीफा दिया है? तो लेसोथो के प्राइम मिनिस्टर के रूप में इस्तीफा देने वाले व्यक्ति कौन बने हैं? थॉमस थबाने। अब जब लेसोथ, लेसोथो की बात आई तो इसकी कैपिटल याद रखिएगा, कैपिटल इसकी है मसेरू, और इसकी जो करेंसी है वो याद रखिएगा, उस करेंसी का नाम है लोती, लोती। Then who among the following has been named as the new president of Indian Steel Association? Indian Steel Association, भारतीय इस्पात संघ का नया जो प्रेसिडेंट है वो कौन बना है? तो इनका नाम है दिलीप ओमेन। और इंडियन स्टील एसोसिएशन का हेड ऑफिस कहां पर है दोस्तों? न्यू दिल्ली में है। Then who has been appointed the new chairman of NABARD? NABARD के नए चेयरमैन के रूप में कौन आए हैं, जिन्होंने किसका स्थान लिया है? अभी तक आप जो पढ़ते थे उनका नाम था हर्ष कुमार भानवाला। तो हर्ष कुमार भानवाला का स्थान किसने लिया है? ये इनका नाम है गोविंद राजुलू चिंताला। गोविंद राजुलू चिंताला नाम याद रखिएगा, क्योंकि नाबार्ड के जो हेड हैं उनका नाम कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और दूसरी बात यहाँ पर याद रखिएगा, जो डिप्टी चेयरमैन है यहाँ पर ये Shaji KV and PVS Surya Kumar, इनको अपॉइंट किया गया है डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में। Then the central government has approved the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana for boosting the fisheries sector. देखो फिशरीज सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए, और मत्स्य का मतलब भी होता है मछली, ठीक है, तो मत्स्य संपदा योजना जो फिशरीज के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए है, फिशरीज सेक्टर की ग्रोथ के लिए है, तो इस योजना के लिए कितना पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है? तो यह है ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी करोड़, बीस हज़ार पचास करोड़ रुपए। और याद रखिएगा यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी करोड़ में क्या होगा, सेंट्रल का जो शेयर है वो nine thousand four hundred seven crore है, स्टेट का जो शेयर है वो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड एटी करोड़ है, और बेनिफिशियरी का कंट्रीब्यूशन कितना होगा फाइव सेवन सिक्स थ्री। तीनों को ऐड कर लोगे तो ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी करोड़ निकल आएगा। और अगेन ये ओवर अ पीरियड, ये पांच वर्षों में क्या किया जाएगा, इंप्लीमेंट किया जाएगा। ये फाइनेंशियल ईयर इसी साल से स्टार्ट होगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी ट्वेंटी वन से, कब तक चलेगा ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव तक, और ये सभी राज्य और सभी यूटीज में लॉन्च किया जाएगा। Then the union HRD minister has launched IGNOU's, ठीक है, Indira Gandhi national open university नाम है इसका, ठीक है, online programme for which of the following courses, कौन से कोर्सेज के लिए, वैसे भी इग्नू जो है ऑनलाइन ही सारे के सारे चलती है सिस्टम, तो अब इग्नू में ऑनलाइन प्रोग्राम कौन सा लॉन्च किया गया है, एमए हिंदी, हिंदी से एमए करना चाहते हैं तो इग्नू ने ऑनलाइन प्रोग्राम जो है वो लॉन्च कर दिया है। और दोस्तों इसके साथ साथ ये जो human development, human resource development minister हैं मिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक, ठीक है, इन्होंने लॉन्च किया है फेसबुक लाइव के माध्यम से। और दूसरी बात याद रखिएगा, एमए हिंदी को छोड़ करके और भी चीज़ें हैं यहाँ पर, MA in Gandhi and peace studies ये भी प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, बीए इन टूरिज्म स्टडीज़ ये भी प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, और सर्टिफिकेट कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं, Arabic, certificate in information technology, certificate programme in Library and information science, ये बात भी आपको याद रखिएगा। और सेशन जो ये है ब्रॉडकास्ट किया जाएगा लाइव, ठीक है, इग्नूज ज्ञान दर्शन टीवी चैनल, जो इग्नू का ज्ञान दर्शन टीवी चैनल है, ज्ञानधारा और इग्नू का फेसबुक पेज है, उस पर इसको लाइव ब्रॉडकास्ट किया जाएगा। इन प्रोग्राम्स को जब पढ़ाया जाएगा तो लाइव ब्रॉडकास्टिंग होगी। Who has been appointed as the chairman of J and K Public Service Commission. देखिए हम यहाँ पर J and K Public Service Commission की बात कर रहे हैं, मतलब जम्मू एंड कश्मीर के पब्लिक सर्विस कमीशन। जैसे यूपीएससी है ना, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, वहाँ पर आईएएस बनते हैं। ऐसे जो पीसीएस ऑफिशियल्स होते हैं ना, ठीक है, तो वो राज्य के ये जो जे जो पब्लिक सर्विस कमीशन होते हैं वो देखते हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर के पब्लिक सर्विस कमीशन के हेड कौन बने हैं? ये बने हैं B R Sharma, B R Sharma. Then which of the following bank has partnered with NBFC NBFCs to source loan in rural areas. Rural areas में लोन पहुंचाने के लिए, ठीक है, कौन से बैंक ने किसके साथ पार्टनरशिप करी है? तो अगेन एनबीएफसीज के साथ पार्टनरशिप करी है किसने? फिनो पेमेंट बैंक ने। फिनो पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ के कहाँ है दोस्तों? ये है मुंबई में। देन आगे बढ़ते हैं। Bank which was launched special FD scheme, ठीक, उस बैंक का नाम बताइए जिसने एक स्पेशल एफडी स्कीम लॉन्च करी है जहां पर जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनको 80 बेसिस पॉइंट, 80 बेसिस पॉइंट का मतलब है 0.80 इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिलेगी। तो ये किसने लॉन्च करी है? आईसीआईसीआई बैंक ने। अब देखिए क्या है यहाँ पर, प्रीमियम सिर्फ 0.30 का है, क्योंकि पहले ये जो स्कीम चला रहे थे उसके अकॉर्डिंग 0.50 तो वो ज़्यादा दे ही रहे थे सीनियर सिटीजन्स को, लेकिन अब 0.30 और बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा, 0.80 ये सीनियर सिटीजन्स को ज़्यादा मिलेगा एफडीज पर। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। Then what is the outlay of new scheme approved by the cabinet for formalization of micro food processing enterprises? जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेज हैं, ठीक है, तो उनके फॉर्मलाइजेशन के लिए कैबिनेट ने, ठीक है, जो स्कीम बनाई है उसके लिए कितना अमाउंट अप्रूव किया है? तो ये अप्रूव किया है दस हजार करोड़, टेन थाउजेंड करोड़, याद रखिएगा यहाँ पर। देन इंटरनेशनल टी डे, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस, ठीक है, किस तारीख को मनाया जाता है, याद रखिएगा, चाय के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बताता है। तो ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई को सेलिब्रेट किया जाता है पूरे विश्व में, international tea day. Then the ministry of new and renewable energy, इसने लॉन्च किया है एक स्कीम, ठीक है, जो कि solarisation of which famous temple, उस टेम्पल और जो पूरा का पूरा टाउन है उसके सोलराइजेशन, सोलराइजेशन का मतलब सब सोलर से वहां पर चलेगा, लाइट हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कोणार्क का सन टेम्पल, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है, और कोणार्क कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में, याद रखिएगा। The central government has cleared the plan of drilling for hydrocarbon exploration. Hydrocarbon के एक्सप्लोरेशन के लिए जो ड्रिलिंग प्लान है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्लियर कर दिया गया है। In which of the following national park, कौन से राष्ट्रीय उद्यान में इसको किया जाएगा, ये जो ड्रिलिंग प्लान है, ठीक है, इसको किया जाएगा। तो ये Dibru Saikhowa national park, Dibru Saikhowa national park याद रखिएगा, ठीक है। और ये कहाँ का है? ये आसाम का है।
Then in which state the rural livelihood mission began Didi vehicle service for safe delivery of rural women? जो रूरल, जो ग्रामीण महिलाएं हैं उनकी सेफ डिलीवरी के लिए, ठीक है, व्हीकल सर्विस मतलब जो घर से हॉस्पिटल तक व्हीकल लेकर के जाएगा, तो ये रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंतर्गत दीदी व्हीकल सर्विस कहाँ पे शुरू करी गई? ये शुरू करी गई है मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर, तो ये ट्राइबल डोमिनेटेड है झाबुआ डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश। झाबुआ जिला है जहाँ सबसे ज़्यादा ट्राइबल्स रहते हैं। ट्राइबल्स आपको पता है दूर दराज के एरिया में रहते हैं, तो वहीं पर इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। ये कवर करेगा 29 विलेजेस ऑफ 10 ग्राम पंचायत, 10 ग्राम पंचायतों में आने वाले 29 गांवों को कवर करेगा। देन बाबा रामदेव लेड, ठीक है, बाबा रामदेव जिसके लीडर हैं पतंजलि, लेकिन फाउंडर इसके हैं कौन? फाउंडर इसके बताइए जल्दी से। तो पतंजलि की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो बालकृष्ण इसके फाउंडर हैं। अब again which e commerce platform to supply swadeshi good, इन्होंने एक ऐप लॉन्च करी है, ठीक है, उस ऐप का नाम क्या है? तो ऐप का नाम है ऑर्डर मी। और यहाँ पर एक बात कही गई है, ओ और एम को मिलाकर हमने लॉन्च किया है। ओ और एम का मतलब है ओम, तो ऑर्डर मी याद रखिएगा। किसकी है? बाबा रामदेव लेड पतंजलि। ये एक नया प्लेटफॉर्म होगा जिस पे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकेंगे। Then what is the theme of International Day for Biological Diversity observed annually on May 22? हर साल 22 मई को मनाया जाने वाला जो International Day for Biological Diversity है उसकी थीम आपसे पूछी गई है। तो थीम है our solutions are in nature, our solutions are in nature, याद रखिएगा। Then Franklin Templeton has appointed which bank? Franklin Templeton ने किस बैंक को रखा है अपने साथ असिस्ट करने के लिए as a trustee in monetising asset of six wind up scheme. जो उसकी जो छह स्कीम हैं जिनको वाइंड अप खत्म कर दिया गया, अब उसके मोनिटाइजिंग के लिए किसको एज अ ट्रस्टी रखा गया है? तो अगेन कोटक महिंद्रा बैंक को रखा गया, किसके द्वारा? फ्रैंकलिन टेम्पल्टन, ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, investment organisation. Then World Day for Cultural Diversity for Dialogue and Development is held annually on May 21. ठीक है, World Day Cultural Diversity for Dialogue and Development ये हर साल 21 मई को मनाया जाता है। अब यहाँ पे पूछा गया it was adopted in which of the following year, इसे कब अडॉप्ट किया गया था? तो इसे अडॉप्ट किया गया था 2001 में। देन एक चीज और याद रखिएगा यहाँ पर, हाँ 2001, और इसकी कोई थीम नहीं है पर्टिकुलर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, which institution has discovered new ways to prevent memory loss और reduce short term losses related to related to Alzheimer disease. Alzheimer एक प्रकार का रोग होता है, तो कौन से इंस्टीट्यूशन ने डिस्कवर किए हैं न्यू वेज? ठीक है, तो ये आईआईटी गुवाहाटी ने न्यू वेज, ठीक है, इसको इसकी रोकथाम के लिए क्या है डेवलप किए हैं।
Then in a recent announcement made by RBI, RBI ने भी हाल में जो अनाउंसमेंट किए हैं मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड, तो ये पूछा जा रहा है the repo rate has been cut by, repo rate को कितने बेसिस पॉइंट से कम कर दिया गया है जिससे रेपो रेट कितने पर आ गई है, 4%। तो ये 40 बेसिस पॉइंट से कम किया है गया। कितने बेसिस पॉइंट? 40। पहले थी 4.40, अब कितनी हो गई, अब हो गई 4%। तो 40 बेसिस पॉइंट से कम किया गया है। रिवर्स रेपो रेट भी ऐसे ही कर दिया गया है, तो रिवर्स रेपो रेट इस समय कितनी हो गई है, 3.35% याद रखिएगा। Then according to the rating agency ICRA, ICRA का फुल फॉर्म है investment information and credit rating agency of India, ठीक है। अब ये क्या है, इसने इंडियन इकोनॉमी को कितना बताया है कि फाइनेंशियल ईयर 21 में हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितनी कम हो जाएगी। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है माइनस, माइनस में, ठीक है, पीछे, तो ये माइनस फाइव परसेंट याद रखिएगा, minus five percent. Contract by five percent का मतलब हुआ minus five percent. Then who has been named as the chief economist and vice president of World Bank. World Bank के वाइस प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में किसका, किसको नामित किया गया है? तो ये है कैरमेन रेनहार्ट। क्या नाम है इनका? Carmen Reinhart. Then Andhra Pradesh government has come up with a scheme to help revive MSME. MSME जो micro small and medium enterprises है उनके रिवाइवल के लिए, ठीक है, कौन सी स्कीम जिससे उनका लाइवलीहुड जो है, ठीक है, जो जीविकोपार्जन है वो इंप्रूव हो सके, ठीक है, जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के द्वारा अफेक्टेड हो रहे हैं। तो अगेन किस गवर्नमेंट ने क्या किया है, कौन सी स्कीम इनके लिए लॉन्च करी है? तो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है, स्कीम का नाम है रीस्टार्ट। रीस्टार्ट का मतलब ही है दोबारा से शुरू करना। Then the RBI has deferred interest on working capital facility which can be converted into funded interest on term loan till which date? किस तारीख तक, ठीक है, जो कार्यशील पूंजी सुविधा है इसमें ब्याज को हटा दिया गया है, अब किस तिथि तक ऋण पर वित्त पोषित ब्याज में परिवर्तन किया जा सकता है? तो इसके लिए तारीख है thirty first of March two thousand twenty one. Then, what is the amount extended by R-, RBI to Exim Bank, Export Import Bank of India, to help meet its foreign currency resource requirement? जो foreign currency resource requirement के लिए Exim Bank को आवश्यकता है, तो इसके लिए कितना अमाउंट एक्सटेंड किया गया आरबीआई के द्वारा? तो ये 15,000 करोड़ रुपए और दिए गए हैं Exim Bank को, याद रखिएगा। दूसरी बात यहाँ पर और याद रखिए रखनी है, 15,000 करोड़ रुपए स्पेशल रीफाइनेंस फैसिलिटी ये सिडबी को भी दी गई है और दोनों के लिए समय एक ही है, 90 दिन, 90 दिन। Then, which of the following companies all set to launch the second tranche of Bharat Bond ETF? ETF Exchange Traded Fund, तो second tranche of Bharat Bond ETF, तो ये कौन है? Edelweiss Mutual Fund, Edelweiss Mutual Fund. Then the union government has extended the Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana. देखिए, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना एक सीनियर सिटीजन्स के लिए स्कीम्स बनाई गई है जहां पर वो अपने अमाउंट को इन्वेस्ट कर सकते हैं और उन्हें एक पेंशन मिलेगी। तो एक पेंशन स्कीम है इन्वेस्टमेंट के माध्यम से, ठीक है। तो इसको कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है दोस्तों? तो इसको 3 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, 3 ईयर्स, ठीक है। अब जो डेट कर दी गई है वो कितनी है? मार्च 2023।
2018 में इसको लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा। Then Airtel has acquired, Airtel ने कितने परसेंट एक्वायर किया है जो एआई स्टार्टअप, एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप जिसका नाम है वाइज जेन, ठीक है, कैश डील मतलब नगद पैसा दिया गया है, तो कितने परसेंट स्टेक, 10% स्टेक इसने लिया है, किसने, वाइज जेन में। अब वाइज जेन जो है दोस्तों ये गुड़गांव बेस्ड कंपनी है, कैसी, गुड़गांव बेस्ड कंपनी है। देन वर्ल्ड टर्टल डे जो कछुआ दिवस है, ठीक है, एनुअली किस तारीख को मनाया जाता है, जिसमें हम spread awareness about turtles and tortoises, ठीक है, टर्टल्स और टॉर्टोइजेस की अवेयरनेस देते हैं यहाँ पर, तो twenty third of May. Then Shyamala ji Bhave who passed away recently, Shyamala ji Bhave जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो क्या थे, एक प्रसिद्ध, तो एक प्रसिद्ध वोकलिस्ट थे। क्या थे, एक प्रसिद्ध वोकलिस्ट, याद रखिएगा। Who has been appointed as the national president of FICCI ladies organisation, जिसे हम कहते हैं फिक्की एफ एल ओ, याद रखिएगा, फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके हेड कौन बनी है, प्रेसिडेंट, तो ये नेशनल प्रेसिडेंट हैं जहनबी फुकान। जहनबी फुकान ये क्या है, आसाम बेस्ड एंटरप्रेन्योर हैं, Assam based entrepreneur. Then K K R, K K R एक कंपनी का नाम है। अब इसने 2.32 स्टेक परचेज किए हैं जियो प्लेटफॉर्म में। कितने, 2.32 स्टेक इन जियो प्लेटफॉर्म। अब कितने करोड़ रुपए में 2.32% स्टेक इसने परचेज किया है, तो ये परचेज किया है 11,367 करोड़ रुपए में। और दोस्तों अब कौन कौन सी कंपनी यहाँ पर हो गई हैं, अब याद रखिएगा के के आर तो है ही है, सिल्वर लेक भी हो गई, ठीक है, जनरल एटलांटिक भी हो गई, विस्टा भी हो गई, ठीक है। तो ये कई कंपनियां हैं जो अब इसमें इन्वेस्टमेंट कर चुकी हैं और ये इन्वेस्टमेंट करने वाली पांचवी कंपनी है। इसके पहले चार कंपनियां जो हैं वो इन्वेस्टमेंट कर चुकी हैं। फेसबुक हो गया दोस्तों, ठीक है, विस्टा इक्विटी पार्टनर हो गया, देन सिल्वर लेक हो गया और जनरल एटलांटिक हो गया, याद रखिएगा। तो ये पांचवी कंपनी बन गई है फेसबुक जियो में, सॉरी जियो में इन्वेस्टमेंट करने वाली। देन I R D I, इस, ठीक है, insurance regulatory and development authority of India, इसने किस बैंक को अलाउ किया है 30% होल्डिंग्स को कंटिन्यू रखने के लिए इंडियाज फर्स्ट लाइफ इंश्योरेंस में, तो इसने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को अलाउ किया है, Union Bank of India. Then researchers at which institutions has developed a new through collector to provide sustainable energy solution for agriculture and industrial process, ठीक है, तो किस संस्थान में शोधकर्ताओं ने कृषि और औद्योगिक प्रक्रियाओं के लिए स्थायी ऊर्जा समाधान प्रदान करने के लिए एक नया गर्त संग्रहकर्ता विकसित किया है, किसने, तो ये आईआईटी मद्रास ने विकसित किया, आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स ने। Then which country has become the second largest producer of PPE, personal protective equipments, ठीक है, ये चाइना के बाद सेकंड नंबर पे किसका नाम आ गया है, ये इंडिया का नाम आ गया है, याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा पीपीई यहाँ पे डेवलप किए जा रहे हैं दूसरे नंबर पर, पहले नंबर पर कौन है, चाइना। और पीपीई का फुल फॉर्म याद रखिएगा, यहाँ पर पीपीई का फुल फॉर्म होता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, ठीक है, याद रखिएगा इसको।
देन आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है ONGC has signed an MOU. ONGC ने किसके साथ एक MOU memorandum of understanding sign किया है ज्वाइंट वेंचर किया के लिए, ठीक है, for renewable energy business, renewable energy business के ज्वाइंट वेंचर के लिए। तो एनटीपीसी के साथ ओएनजीसी ने एक एमओयू साइन किया है। एनटीपीसी का फुल फॉर्म है नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, जिसका हेड ऑफिस कहां पर है? न्यू दिल्ली में। कहां पर है? न्यू दिल्ली में। Then the chief minister of which state has inaugurated everybody will get employment, ठीक है, कहाँ के जो मुख्यमंत्री उन्होंने इनॉग्रेट किया है एवरीबॉडी विल गेट एम्प्लॉयमेंट, मतलब सभी को रोजगार मिलेगा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मनरेगा के अंतर्गत। तो ये मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के सीएम, ठीक है, Shiv Shivraj Singh Chauhan. Then the US has decided to pull out which treaty. US ने किस ट्रीटी से अपने आप को बाहर करने का निर्णय लिया है? तो इसका नाम है दोस्तों ओपन स्काईज ट्रीटीज। क्या नाम है? Open skies treaties. Then Madhya Pradesh chief minister has inaugurated which scheme to provide jobs to labourers under skilled, semi skilled and unskilled categories. ठीक है, इन तीन कैटेगरी के अंतर्गत जॉब दी जाएंगी। तो मध्य प्रदेश के सीएम ने जो स्कीम बनाई है इसके लिए उसका नाम क्या है? उसका नाम है श्रम सिद्धि अभियान। क्या नाम है? श्रम सिद्धि अभियान, याद रखिएगा। Then Prakash Javadekar launched which program to engage students with postgraduate degrees for a period of 1 year through an open, transparent online competitive process. Prakash Javadekar ने एक खुले पारदर्शी ऑनलाइन प्रतिस्पर्धा प्रक्रिया के माध्यम से एक वर्ष की अवधि के लिए स्नातकोत्तर डिग्री वाले छात्रों को संलग्न करने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? तो इस कार्यक्रम का नाम है बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम। बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम, याद रखिएगा इसको, ठीक है। Which company has recently won the Economic Times Iconic Brand for year 2019-20? Economic Times Iconic Brand, uh, Iconic Brand, ठीक है, 2019-20 का ये अवार्ड मिला है, तो किस कंपनी को मिला है? HSL India. HSL क्या है? Hahnemann Scientific Laboratory. Full form याद रखिएगा HSL India का, Hahnemann Scientific Scientific Laboratory. Then tennis star Jamie Hampton who announced his retirement recently. Tennis star हैं जेमी हैम्पटन, जिसने अपना अनाउंसमेंट अभी, जिसने अपने रिटायरमेंट को अनाउंस किया, ये किस देश से हैं? तो ये किससे हैं? यूएस से। टेनिस स्टार जेमी हैम्पटन कहाँ से? यूएस से, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है which among the following has become the highest paying female athlete in the world. पूरे वर्ल्ड में हाईएस्ट पेइंग फीमेल एथलीट कौन है? इनका नाम है नाओमी ओसाका। क्या नाम है? Naomi Osaka, highest paying female athlete in the world, याद रखिएगा। और ये जापान की टेनिस स्टार हैं, इनका नाम है नाओमी ओसाका, इस बात को याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, ठीक है। फोर्ब्स की लिस्ट में इनकी बात कही गई है। देन दोस्तों इतना ही आज के लिए। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा दोस्तों। Thanks, thanks a lot. Session पसंद आए कमेंट करिए, कोई कमी रह गई हुई बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you, thanks a lot.